नमस्ति दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल देशी वेंडिक सोल्स पर जहां पर हम लेके चलते हैं आपको वर्चली अपने वीडियो के माध्यम से दुनिया के अलग-अलग जगहों पर और शेयर करते हैं आप से वहां की इन्फोर्मेशन और हमारी ट्रैवल एक्सपिरेंसे तो आज है चोपटा ट्रैवल सीरीज का तीसरा दिन और सुबह सुबह दियोरिया ताल की ट्रैकिंग करने के बाद अब हम निकल चुके हैं उखी मट के लिए अगर आपने दियोरिया ताल ट्रैकिंग का विलोग नहीं देखा तो इस वीडियो के बाद हमारे चैनल पर जाके जरूर देखें और जानें उस जगह से जुड़ी सारी कहानिया उखी मट पढ़ता है रुद्र परियाग डिस्टिक में और यह आलमोस्ट 20 किलोमेटर की दूरी पर है सारी विलेज से उखी मट एक छोटा सा गाउं है और हिंदू तिस्टल भी है यह फेमस है केदारनाथ और मद्य महिश्वर मंदिर की वज़े से जिसके बारे में हम आपको आगी चल कर बताने वाले है कि अपके अब में है कर दो सब्सक्राइब कर दोस्तों अलविदा करते हुए सारी विलेज और चौक्ता को जल्दी पहुंचते हैं उखी मठ और वहीं मिलते हैं इस टाइम अए तो दीधा थे तो विजु दिखनी रहा था इस टाइम पर डेके कैसे पहडों में रह बसे वे हैं land flight कैसे और कि इधर अरा बहा पहार और इतरी पत्ली सड़के और इन पत्ली सड़कों से बुजडते वे हमारा प्रो ड्राइवर गाड़ी चलाते हैं, प्रो ट्रैवलर पीछे बैठे वे, एक तरफ खाई एक तरफ पहाद पान सो मीटर है यहां से पहुंच गए हैं और यहां से गाड़ी लगा लिए हमने पार्किंग मेर पीछे हो रहा मंदिर उसाइड तो अभी जो केदानाथ की मूर्तिय दोलिया वो यहां होती है अब दस दिन के बाल यहां से चले जाएगी केदानाथ वापेस कि विंटर नीच जाते हैं तो चलते हैं अंदर का दिखाएंगे आपको अगर अंदर की आग्या मिली पर्मिशन मिली करने की आजकल बहुत सारी मंदिरों में रेस्टिक्शन्स हो चुकी हैं वीडियो आने की काफी सारी माल आए प्रशाद लेलिया है एक सो तीस का मिल रहा है और एक सो का द थाली है स्टील की वह वापिस करनी है यहीं पर तो वहीं पर जाएंगे और यह रहा मंदिर चलिए रिखाते हाँ को वा क्या जवर शांदार डिजाइन मंदिर में तो यह रहा ओंका रेशर मंदिर बहार से अंदर अलाउड नी बनाना तो बाहर बाहर से देखे स्ट्रक्श बहुत हँआ काफी दोस्तों यहां यहां पर मत म हैशोर जी की और किदाणाध जी की neste को विंटर में लाया जाता है क्यूंकर पूरा बर्फ से धखा होता है कभी उनकी डोली यहां विराज माने विराजमाने उमकारेश्वर मंदिर जी हाँ यह सामने इसमें यहाँ डोली है और इधर अपने पंच के दरी लिंग है जिनके अपने दर्शन के अंदर सारे पांच लिंग केदारनात उंगनात और वाकी सब बताएगे हैं अंदर हमने चड़ा है और अंदर बना नहीं सकते तो बाहर बाहर से स्ट्रक्चर देखिए तो अब छे तरी को यहां से कदारनात के कपाट खुलेंगे वहाँ छे को तो नहीं से जाएंगे खुलते वे और यहां से डोली जली दोस्तो हो गया है ढरशनुटाब निकलते है घर को यहां से लंबी जद्नी करेंगे हैं तो दोस्तों हिंदू मेत्रोजी के अनुसार कहा जाता है कि बानासुर की बेटी और शिरिकेशन जी के पोते अनुर्दा की शादी यहां होती इसी गाउं में और इस गाउं को स्नाइप उसा मट कहते थे बाद में इसको उकी मट से जाना गया और यह भी कहा जाता है कि राजा मंदता थे जो उन्होंने यहां पर एक पैर पे खड़े होकर ओमकार का जब करते तो उसके बाद इस जगह और खासकर इस टैंपल का जो नाम था ओमकारेशर पड़ा तो दोस्तों होगे दर्शन उखी मट और यहीं डोली जाएगी केदार ना तो जब केदार ना जाएंगे तब फिर दर्शन कर लेंगे और अब चलते हैं वाक्सी लंबा सफर है सूबे से कुछ नहीं खाया ब्रेकफास्स नहीं किया है तो अब रास्ते में अगला स्टॉप होगा गाड़ी की पेट पूजा और अपनी पेट पूजा गाड़ी की पेट पूजा भी दनी परेगी वो भी आलमस्ट खतम होने को है तेल तो चलिए चलते हैं आगे यह देखो बहुत ही खतरनाक वाला पहाड के बीस्तर रोड निकली और पहाड पूरा ऐसे आया हूँआ ओमाइगाद इट लुक्स केरी ओ ओ मैं मैं हेल गई देखो आप हमारी गाड़ी रही प्रूप कि आपी उप गाड़ी बीक्षा वालों है और भी धियांदो डृइवर पूपर वालों का भी दियां दो ड्राइवर आप अफ्तर माइव क्षूब्स को में अचिक यारे तो जार तरह एनको लगे चीगे आरे, हमके हटे सपार्स है, जो मेरे वीकेस वाले मैं तो गाइज बहुंच गये हैं, अलमोस रिषी केस जस्ट दस किमेटर रहा है रिषी केस तो पट्रोल गठा रहे हैं और अब यह स्टॉप लेंगे तो बस आज कर विलोग आपको बात लिए तो कुछ नहीं है आपको आपको सही लगाओ और दर्शन तुम्हें आपको आपको पाया अंदर बार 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 से दिखा दिया मंदिर चलिए मिलेंगे आपको जल्दी नेक्ट विलोग में तब तक करिए बाइब पाया आपको